तो बढ़ते हैं अपने आज के पहले सवाल पर और पहला सवाल बोल रहा, स्पर्मेटिड्स का रूपांतरण स्पर्मेटोजोआ में किस विधि द्वारा होता है? ठीक है, आपको बताना है स्पर्मेटिड्स, आपको शुक्राणु जनन हमने पढ़ाया, ठीक है, शुक्राणु जनन में हमारा स्पर्मेटिड्स बनता है। आपको केवल ये बताना है स्पर्मेटिड से आपका स्पर्मेटोजोआ, ठीक है, स्पर्मेटोजोआ में किस विधि द्वारा स्थानांतरण होता है। ठीक है, सिंपल सा सवाल है, आसान सा क्वेश्चन है। A spermiation, B spermatogenesis, C spermiogenesis या डी स्पर्मेटोसिस। बताओ क्या होगा करेक्ट आंसर। मैम क्वेश्चन लाइए अब। हाँ हो सुना ना, बिल्कुल क्वेश्चन आएगा। ठीक है, अब पहले आपका mcq क्वेश्चंस करवाएंगे हम। ठीक है, अब मेरा फोकस रहेगा सब्जेक्टिव, हमने हर चैप्टर का करा दिया, अब बारी है आपका कैसे क्वेश्चंस का, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। हर चैप्टर से 100-100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने का हमने तय किया है। तुम लोग अगर अच्छे से पढ़े, सपोर्ट किए, तो हम आपको हर दिन 100 mcq कराएंगे। ठीक है, ओके, तो चलो पहले जवाब दे दो, स्पर्मेटिड्स का रूपांतरण स्पर्मेटोजोआ में किस विधि द्वारा होता है? तो करेक्ट आंसर होगा स्पर्मियोजेनेसिस। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या होगा? स्पर्मियोजेनेसिस। क्लियर है सभी को? अच्छा, एक बच्चा अभी हमको ना शायरी के लिए बोला था, तो हम एक लाइन अभी पढ़कर आए, ठीक है। अभी हम जैसे ही जैसे होता है ना स्क्रॉल करो तो हमें कुछ ना कुछ मिल जाता है, तो आप लोगों को एक बात बता रहे, जैसे आंसर में भी वही होता है। आजकल मोहब्बत में एक दौर है, ठीक है, ध्यान से सुनना। आजकल मोहब्बत में, आजकल मोहब्बत में एक दौर है, आपके अलावा उनका कोई और है। ठीक है, मतलब समझने वाला है, आप समझ जाओगे तो बहुत बढ़िया। जिन लोगों को लगता है कि मेरी वाली या मेरा वाला सबसे अलग है, तो सबको बता दिया जाए सबका वाला एक जैसा है, सबकी वाली एक जैसी है, ये तुम लोगों को पता है, बस आंसर आपको अलग-अलग मिलेगा। ठीक है, तो भरोसा करना है तो इस क्वेश्चन आंसर पे करो, ये हमेशा फिक्स रहेगा, वो हमेशा सेम। जैसे आपका क्वेश्चन दिया है ना, प्रोस्टेट कैंसर के लिए प्रयुक्त प्रतीक एंजाइम क्लिनिकल जांच के लिए कौन सा है, तो आपको पता है क्षारीय फॉस्फेटेज, ये नहीं बदलने वाला। ठीक है, ये सबके लिए सेम है, आपके लिए भी सेम है, मेरे लिए भी सेम है, ये आंसर सबके लिए सेम है, लेकिन बाकी रिश्ते आपको बदलते हुए दिखेंगे। ठीक है, बाकी सभी रिश्ते बदलते हुए आपको दिखाई देंगे। ठीक है, तो मेरा आपके लिए केवल इतना है, सुबह सुबह का टाइम है, अच्छे अच्छे मूड के साथ अपना ध्यान केवल वहां पे दो जो कभी बदलता ना हो, और वो केवल एक चीज है, सवालों के जवाब, वो कभी नहीं बदल सकते। ठीक है, छारी आप लोगों को हमने पढ़ाया, जब भी किसी लड़की के साथ बलात्कार होता है तो हम लोग क्या करते हैं, जो फीमेल है, फीमेल के योनि का जांच करके क्या करते हैं, फॉस्फेट, ठीक है, फॉस्फेट का पता करते हैं। क्लियर है ना, सभी को पता है ना। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज किसके द्वारा निकलता है? फ्रक्टोज आपका शुक्राशय, ठीक है, हमारी एक ग्रंथि है, उसके द्वारा क्या होता है, ये स्रावित होता है। क्लियर। लेकिन यहाँ पर बात हो रहा है कि प्रोस्टेट, हमारी तीन ग्रंथि है, तीन ग्रंथि में से जो दूसरी ग्रंथि है प्रोस्टेट, अगर वो क्या होता है कभी-कभी बॉयज में फूल जाता है, ठीक है, उसको कहते हैं प्रोस्टेट कैंसर। तो वो कैंसर के लिए जो क्लिनिकल जांच होता है वो किस चीज का होता है, तो उसके द्वारा स्रावित होने वाले फॉस्फेटेज, जो हमारा प्रोस्टेट है वो एक प्रकार का क्या करता है, लिक्विड स्रावित करता है जिसको फॉस्फेट कहते हैं। हम उसके जांच के द्वारा पता करते हैं कि प्रोस्टेट में कैंसर हुआ है या नहीं हुआ है। अगला सवाल, पार्चुरेशन के लिए संकेत कहाँ से शुरू होता है? ठीक है, अगला सवाल है आपका, पार्चुरेशन के लिए संकेत यानी सिग्नल कहाँ से शुरू होता है? तो आपको बता दें, प्लेसेंटा तथा पूर्ण विकसित गर्भस्थ शिशु। पार्चुरेशन का मतलब होता है कि गर्भकाल कंप्लीट। जैसे एक महिला को कैसे पता चलता है किसी डॉक्टर को कि हाँ अब इसके डिलीवरी का टाइम हो गया है, तो किसके द्वारा? प्लेसेंटा के द्वारा और पूर्ण विकसित गर्भाशय, गर्भस्थ शिशु के द्वारा। क्लियर, याद रखना, प्लेसेंटा तथा पूर्ण विकसित गर्भस्थ शिशु के द्वारा हम पता करते हैं कि जो बच्चे का गर्भकाल है वो पूर्ण हुआ है या नहीं हुआ है। अगला सवाल, गर्भावस्था के किस महीने में गर्भस्थ शिशु गतिशील होता है तथा सर पर बाल उग जाते हैं? तो सभी को जवाब पता है, पांचवें महीना। ठीक है, जब पांचवा महीना आता है तब बच्चा क्या है, गतिशील होता है और उसके सिर पर बाल उग जाते हैं। सभी को ये क्लियर है? एक बार बताइए, क्या आप सभी को यहां तक क्लियर है? यस मैम, पांचवें महीने में, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। ओए क्या देख रहे हो, सब बदल जाता है, दुनिया में कोई अपना नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट बात, ठीक है, केवल सवालों का जवाब करेक्ट अपना है, ठीक है, तो इसको अपनाओ, याद करो और क्या, ठीक है। अब आपका तीसरा सवाल, अंडाशय के नजदीक का फैलोपियन ट्यूब का भाग है। अंडाशय, ठीक है, आपको बोल रहा है, जैसे आपको ये पता है, ये हमारा क्या है, महिला का मादा जनन तंत्र है, ठीक है, ये फैलोपियन ट्यूब है, ठीक है, ये ऐसे इस तरीके से यहाँ पर अंडाशय। अब आपको बताना है इस अंडाशय के सबसे पास वाला भाग का क्या नाम है, ठीक है, अंडाशय के सबसे पास वाले भाग का नाम इस्थमस, एम्फंडिबुलम, ग्रीवा, एम्पुला, क्या लगता है आपको करेक्ट आंसर? तो सब लोग जल्दी से बताइए, अंडाशय के नजदीक का फैलोपियन ट्यूब, यहाँ पे अंडाशय की जगह गर्भाशय करना चाहिए था, ठीक है, ये थोड़ा सा गलत हो गया है, इसको गर्भाशय कर लो।
ठीक है, इसे आप लोग गर्भाशय कर लीजिए। क्लियर? अब आपको ये वाला भाग बताना है, ठीक है। ये वाला जो भाग है जो आपका क्या है, गर्भाशय के एकदम पास है, ये इसका नाम क्या है? इसका नाम होता है स्थमस, ठीक है। इसका नाम क्या होता है? स्थमस। हमने आपको फैलोपियन ट्यूब पढ़ाया, फैलोपियन ट्यूब के कितने भाग होते हैं रुको बताते हैं, ठीक है। सबसे पहले ये उंगली नुमा संरचना, इसको हम लोग फिम्ब्रियाई कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? याद रखना, फिम्ब्रियाई। उसके बाद ये वाला जो संरचना दिखाई दे रहा है इसको कीप कहते हैं, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है? कीप कहा जाता है। बीच वाला भाग क्या कहलाता है? एम्पुला कहलाता है। और सबसे अंतिम भाग जो हमारा किससे, गर्भाशय से जुड़ा होता है, हम इसको क्या कहते हैं? स्थमस कहते हैं, ठीक है। ये क्या कहलाता है? स्थमस। ये इतना आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। ये इतना आपको ध्यान रखना है। बताओ हो जाएगा मैम? तुम्बिका होता है ना, तुम्बिका आपका ये एम्पुला, इस एम्पुला को हम तुम्बिका कहते हैं। तुम्बिका वह स्थान है बच्चा जहां पर नर और मादा युग्मक मिलते हैं। अंडा जैसे ही हमारा क्या होता है, अंडाशय से मुक्त, इसमें से अंडा निकलकर कहाँ पहुंचता है? हमारे नलिका में। नलिका से वो कहाँ जाता है? एम्पुला में। और यहाँ पर 48 घंटे, ठीक है, 48 घंटे तक ये आराम से बैठा रहेगा, इंतजार करेगा, आजा, ठीक है, पुकारेगा आजा, किसको? शुक्राणु को। अगर शुक्राणु मिल गया तो ये दोनों भैया आपस में यहीं पर निषेचित हो जाएंगे। लेकिन अगर शुक्राणु नहीं मिलता है, अगर शुक्राणु नहीं मिलता है तो यह अंडा नष्ट हो जाएगा और नष्ट होकर गर्भाशय से होते हुए योनि के द्वारा क्या होगा, शरीर से बाहर निकल जाता है, ठीक है। यस मैम, मैम मेरा क्लास ओपन करवा दीजिए प्लीज मैम, 2025 न्यू बैच। अच्छा ओके मैम, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अगला सवाल देखा जाए क्या बोलता है, ठीक है। अगला सवाल, मेरी जनसंख्या हो, तुम लोग मेरी जनसंख्या हो, ठीक है, प्राउडली देखो, ऐसे तो जनसंख्या भारत का हमको क्या करना है, कम करना है, लेकिन निधि मैम का जो ये क्लास की जनसंख्या है इसको आप लोगों को बढ़ाना है। हम लोगों का संख्या बताओ 150 पार होता था, 200 तक पहुंचने वाले हम लोग आज 70 पर अटके हैं, तो ये कैसे चल रहा है, मेरी जनसंख्या को क्या हो गया? तो निधि मैम की जनता, प्यारे प्यारी जनता, अपनी संख्या बढ़ाइए, शेयर कीजिए, जो आपके दोस्त भटक गए हैं उनको वापस से लाइन पर लाइए, ठीक है। और इस सवाल का जवाब भी बताइए क्या होगा, किसी मादा में ब्लास्टोसिस्ट के लिए क्या सही है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा डी, इम्प्लांटेशन के साथ ट्रोफोब्लास्ट कोशिकाओं द्वारा इम्प्लांटेड होता है, ठीक है, याद रखना।
ब्लास्टोसिस्ट कोरकपुटी वाला एग्जाम्पल याद होगा आपको, ये कहाँ होता है? गर्भाशय में स्थित, ठीक है। जब बच्चा पहले निषेचित होकर युग्मनज बनाता है, फिर दो कोशिकाएं, फिर चार कोशिकाएं, फिर सोलह कोशिकाएं, ठीक है। जैसे बत्तीस कोशिकाओं की अवस्था आती है, बत्तीस से चौसठ वाली, हम उसको क्या कहते हैं? ब्लास्टोसिस्ट अवस्था। और ये क्या होता है? मादा की गर्भाशय में इम्प्लांट, इम्प्लांट का मतलब क्या होता है? स्थानांतरित कर दिया जाता है, प्रत्यारोपित कर दिया जाता है, ठीक है। अगला सवाल, किसी स्रावण में फ्रक्टोज, कैल्शियम एवं एंजाइम सबसे अधिक पाया जाता है किसमें? आपको बताना है किसमें आपको फ्रक्टोज, कैल्शियम एवं एंजाइम्स देखने को मिलते हैं, नर सहायक ग्रंथि के द्वारा, यकृत के द्वारा, अध्याप के द्वारा या लार ग्रंथि के द्वारा, ठीक है। फटाक से आंसर दीजिए। करेक्ट आंसर आपको क्या लग रहा है? मैम आपका कमेंट क्यों नहीं पढ़, मैम अरे ऐसा नहीं है। चलिए जल्दी जल्दी सब लोग क्या करो, इस, इस सवाल का जवाब क्या होगा? मेरे में आपका लाइव CLASSES चल ही नहीं रहा क्या? रुक जाओ एक सेकंड देख ले तो चल रहा। ओके, दिलखुश सिंह राजपूत हमारे ऐप पर जुड़े हुए हैं। Good morning ma'am, अब वेरी गुड मॉर्निंग दिलखुश जी, ठीक है। चलिए जल्दी से क्लास स्टार्ट करना है ना। अब अगला सवाल देख लो। अगला सवाल आपका, किसी किस स्रावण में फ्रक्टोज, कैल्शियम और एंजाइम देखने को मिलता है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नर सहायक ग्रंथियों के द्वारा आपका क्या होता है? नर सहायक ग्रंथियों के द्वारा याद रखना आपको फ्रक्टोज, कैल्शियम और एंजाइम्स देखने को मिलते हैं, अभी हमने बताया था, ठीक है। मेल के अंदर आपका कितने ग्रंथि? तीन ग्रंथियां पाई जाती है, कौन कौन सा? शुक्राशय, फिर दूसरा प्रोस्टेट और तीसरा बल्बोयूरेथ्रल, ठीक है। तीन ग्रंथियां पाई जाती हैं, इन तीनों से कुछ न कुछ एंजाइम्स, विशेष प्रकार के एंजाइम्स, प्रोटीन, कैल्शियम, फ्रक्टोज, ये सब स्रावित होते हैं, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल है नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन से क्या बनता है, ठीक है। अगला सवाल बहुत अच्छा सा, नर और मादा युग्मक के मिलने से क्या बनता है, ठीक है। अगला सवाल बहुत बढ़िया है, नर और मादा युग्मक के मिलने से अंडाणु बनता है, शुक्राणु बनता है, वीर्य बनता है या युग्मनज बनता है, जाइगोट बनता है, क्या होगा करेक्ट आंसर? ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दे रहे हो आप लोग, युग्मक नहीं होगा सुनैना, युग्मनज होगा। इट्स नॉट युग्मक, इट्स युग्मनज, ठीक है। युग्मनज का मतलब होता है आपका जाइगोट।
ठीक है, जाइगोट, जब नर प्लस मा, सॉरी मादा प्लस नर युग्मक मिलते हैं तो हमारा क्या बनता है? युग्मनज बनता है। युग्मनज फिर आपस में विभाजित हो होकर एक नए शिशु को उत्पन्न करती हैं, एक बच्चा बनाती हैं। ठीक है, याद रखना। तो करेक्ट आंसर 33 का ऑप्शन नंबर डी होगा। क्लियर है सभी को? इकतीसवें का जाइगोट, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत मस्त। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके लिए, निम्नलिखित में कोई एक पुरुष में पाया जाता है, इनमें से कोई एक है जो पुरुष में पाया जाता है। गर्भाशय, देखो गर्भाशय अगर पुरुष में होता तो फिर पुरुष भी संतान उत्पन्न कर पाता। तुम लोगों के मन में सवाल रहता है ना कि लड़कियां ही क्यों बच्चे उत्पन्न कर सकती हैं, हम लड़के क्यों नहीं? क्योंकि लड़कियों में गर्भाशय पाया जाता है गर्भ को धारण करने के लिए, पुरुषों में गर्भाशय नहीं है, पुरुषों में डायरेक्ट पेट है। ठीक है, पेट है, पेट के बाद उनका नर जनन ग्रंथि है, लेकिन हम लोगों के पास पेट भी है, गर्भाशय, पेट के नीचे का जो भाग है वो हमारा गर्भाशय कहलाता है, जहां पर हम बच्चे को 9 महीने तक रखते हैं। तो याद रखना गर्भाशय, भग आपका, भग फीमेल्स में पाया जाता है, लेबिया मेजोरा ये भी फीमेल्स में पाया जाता है, लेकिन काउपर ग्रंथि, ठीक है, जिसको हम लोग बल्बो यूरेथ्रल कहते हैं, ठीक है, जिसको क्या कहा जाता है, बल्बो यूरेथ्रल, ये केवल और केवल किसमें पाया जाता है, तो याद रखना मेल में पाया जाता है। ठीक है, काउपर जिसको हम बल्बो यूरेथ्रल कहते हैं, ये केवल मेल के शरीर में पाया जाता है। क्लियर है? क्लियर है? बताइए जल्दी से सभी बच्चे, बताओ क्या यहां तक आप सभी को क्लियर है? अरे एक बार यस मैम बोल दो, एक बार तो यस मैम बोल दो। जी मैम, मनीषा यादव का आ गया, बहुत बढ़िया। मुस्कान निषाद यस मैम जी, ब्रिजेश दुबे क्लियर है, पापा मेरी जान पहचान क्लियर है, सिंपल मुंडा जी मैम क्लियर है। मैम पूरा आंसर नहीं लिखा है, सुना है ना, कौन सा पूरा नहीं लिखा है? मैम मेरा चार गलत हुआ है अभी तक। अरे कोई बात नहीं, देखो तुम लोगों की चार गलती कम से कम यहीं पर हो जा रही। एग्जाम में चार गलती नहीं करना, एग्जाम में हमको कोशिश करना है कि एक गलती भी ना हो, इसीलिए प्रैक्टिस जरूरी है और प्रैक्टिस के लिए CLASSES करना जरूरी है। ठीक है, अगला सवाल, नर हार्मोन की उत्पत्ति कहाँ से होती है? मेल के शरीर में जो हार्मोन, नर हार्मोन एंड्रोजन, ठीक है, और आपका टेस्टोस्टेरोन, याद रखना नर हार्मोन कौन से होते हैं? दो। पहला याद रखना एंड्रोजन, ये क्या करता है? शुक्राणु के निर्माण को प्रेरित करता है। दूसरा होता है टेस्टोस्टेरोन, ये क्या करता है? ये मेल में गौण लैंगिक लक्षणों का विकास करता है, जिससे लड़कों में दाढ़ी मूछ, डोले सोले, आवाज का भारी होना, ये सब हमको देखने को मिलता है। तो ये दोनों कहाँ स्रावित होते हैं? तो याद रखना ये दोनों वृषण में स्रावित होते हैं। ठीक है, ये दोनों कहाँ पर स्रावित होते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा वृषण में स्रावित होते हैं। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल, स्तनधारियों में वृषण वृषण कोशों में उतरते हैं। ठीक है, आपका अगला सवाल है, स्तनधारियों में जो वृषण है वो वृषण कोश में क्यों आते हैं? शुक्र जनन के लिए। आप देखो, आपका मेल का सारा पार्ट क्या होता है? शरीर के अंदर होता है, लेकिन जो वृषण होता है वो दोनों जांघों के बीच में आपको लटका हुआ दिखाई देता है। ठीक है, उस वृषण कोश के अंदर आपका क्या है? दो वृषण दिखाई देते हैं। तो आखिर ये बाहर क्यों है? ठीक है, इसका बाहर उतरने का, बाहर निकलने का रीजन क्यों है? क्योंकि ये वृषण क्या करता है? शुक्राणु बनाता है, और शुक्राणु तभी बनेगा जब इसको नॉर्मल बॉडी के टेम्परेचर से दो से तीन डिग्री कम मिलेगा। जैसे सैंतीस डिग्री है, सैंतीस डिग्री हमारा नॉर्मल टेम्परेचर है, तो जब सैंतीस में से आपको दो से तीन डिग्री कम देखने को मिलेगा, पैंतीस देखने को मिलेगा, तब आपको क्या, आपका शुक्राणु का निर्माण होगा। तो याद रखना, स्तनधारियों में जो वृषण है, वृषण कोश में इसलिए पाए जाते हैं ताकि शुक्र जनन की, शुक्राणु जनन की क्रिया हो सके, शुक्राणुओं का निर्माण हो सके। सबसे पहले जो बच्चे जुड़ते जा रहे हैं, लाइक करो तो जल्दी से ठोक दो लाइक एकदम दबा करके, ठीक है, एकदम दबा करके पहले लाइक का बटन प्रेस करो, फिर हम अगला सवाल लेकर आएँगे एकदम जोरदार वाला। ठीक है, ठीक है। अब अगला सवाल, अगला सवाल दस लाख रुपए के लिए तुम लोगों के सामने सवाल बोल रहा, शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए एक एंजाइम युक्त पदार्थ उत्पन्न करता है, यह कहलाता है। ठीक है, शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए, जो अंडा है उस पर क्या है आपको पता है, बहुत मोटी मोटी दीवार है, तो उसको घोलने के लिए एक एंजाइम युक्त पदार्थ, जो हमारा शुक्राणु का ये जो टोपी वाला भाग था वो क्या कर रहा था पता है ना, इसमें कोई हमारे एंजाइम पाए जाते हैं, ये एंजाइम क्या करता है, शुक्राणु के दीवार, अंडाणु के दीवारों को तोड़ने का कार्य करता है। बस उसका नाम बताना है कि क्या होता है, तो तुम लोगों को बता दे, उसके अंदर, इसके अंदर जो एंजाइम भरा रहता है उसका नाम है हाइलुरोनिडेज। ठीक है, क्या नाम है, हाइलुरोनिडेज। ये पहले कभी आप लोगों को नहीं पता चला था, आज पता चला तुम लोगों को। ठीक है, आज ऐसे ऐसे क्वेश्चंस लाए जो पहले कभी नहीं पढ़े हो, और आज का क्लास जो पूरा कंप्लीट किया, चैप्टर थ्री से दुनिया में कोई क्वेश्चन पूछ ले तुम लोग जवाब दे दोगे, अगर आज का क्लास पूरा देखते हो तो। ठीक है, शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए एक एंजाइम युक्त पदार्थ उत्पन्न करता है, वो कहलाता है हाइलुरोनिडेज। ठीक है, ये याद रखना। अब अगला सवाल, अगला सवाल है, एंट्रम किसकी गुहा है? ठीक है, अगला सवाल, एंट्रम किसकी गुहा है? अंडाशय, ग्राफियन पुटिका, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला। तो करेक्ट आंसर होगा ग्राफियन पुटिका। ठीक है, ग्राफियन पुटिका। जैसे हम लोग क्या है, हम लोग दो तरीके के कपड़े पहनते हैं, एक अंदर कपड़ा एक बाहर कपड़ा। जब ठंडी आता है तो स्वेटर जैकेट पहनते हैं और उसके अंदर भी तो कपड़ा पहने रहते हैं ना। वैसे ही हमारी जो अंडा अंडाणु है इसको घेरने के लिए दो तरीके के कपड़े पाए जाते हैं। ठीक है, ये इस तरीके से याद कर सकते हो। एक हमारा एंट्रम होता है, एक इंट्रम होता है। तो याद रखना एंट्रम किसकी गुहा है, तो ग्राफियन पुटिका की। चलिए अगला सवाल। अगला सवाल है, स्त्री में किस हार्मोन से प्रतिक्रिया के कारण द्वितीयक लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं? जैसे आपको हमने बताया कि पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन है जिसके वजह से गौण लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं। क्या हमने बताया? हमने बोला कि पुरुषों में जितने भी हमारे मेल हैं उसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन गौण लैंगिक लक्षण विकसित करता है। लेकिन महिलाओं में, महिलाओं देखते हो चौदह साल के बाद लड़कियों की आवाज पतली हो जाती है, ठीक है, उनमें भी बाल दिखते हैं, लेबोरा मेजोरा पे बाल से। A relaxin hormone, B progesterone, C oestrogen या डी गोनेडोट्रोपिन हार्मोन। तो तुम लोगों को हमने पहले ही बताया था, पहले ही बताया, कल की क्लास में भी बताया, ठीक है। क्या बताया था, याद होगा आपको answer, oestrogen hormone. Oestrogen hormone ये क्या करता है, महिला में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है, ठीक है। पुरुषों में एंड्रोजन, महिलाओं में एस्ट्रोजन। बताइए क्लियर है श्याम जी और कार्तिक कुमार, बताइए क्लियर है आपको? ठीक है, फास्ट आंसर करो, फास्ट आंसर एकदम। स्वाहा हो गया, ओके। चलो अगला सवाल। अगला सवाल है अंडोत्सर्ग व कॉर्पस लूटियम, ठीक है, कार्पस लूटियम के विकास के लिए उत्तरदायी हार्मोन है। अंडोत्सर्ग अंडे का उत्सर्जन, अंडे का क्या करना, अंडाशय से बाहर निकलना हमारा अंडोत्सर्ग कहलाता है। और इसके लिए उत्तरदायी कौन सी हार्मोन है? FSH follicle stimulating hormone, LH, LTH, ICSH। तो क्या होगा? तो करेक्ट आंसर होगा एलएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ठीक है। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन क्या करती है, इसके वजह से हमारा जो अंडाणु है वो क्या होता है, अंडाशय से बाहर निकलता है और फेलोपियन ट्यूब में जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपका है, वायलिन की ग्रंथि होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वायलिन की ग्रंथि होती है वास डिफेंस के किनारों पर, योनि के किनारों पर, पक्षियों की पूंछ पर, उभयचरों के सिरे पर। ठीक है, अगला सवाल, वायलिन की ग्रंथि होती है, तो जो वायलिन की ग्रंथि है वो हमारा कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? योनि के किनारों पर। ठीक है, ये वायलिन नहीं होगा, बार्थोलिन होगा। ठीक है, इसको याद रखना, ये बार्थोलिन होगा, नॉट वायलिन। ये कोई ग्रंथि नहीं पाई जाती, हमारी बार्थोलिन की ग्रंथि पाई जाती है। और बार्थोलिन की ग्रंथि कहाँ पर है? योनि के किनारों पर पाया जाता है, क्योंकि ये क्या करता है? अम्लीयता को नष्ट करता है और सेक्स के समय ये योनि को क्या करेगा? लुब्रिकेट करता है, स्नेहक बनाता है। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल है, मासिक चक्र की अवस्था को जो सात से आठवें दिनों पर समाप्त होती है कहलाता है। ठीक है, अगला सवाल आपका, मासिक चक्र की अवस्था जो आपका सात से आठ दिनों पर खत्म होता है, हम उसे क्या कहते हैं? रजोधर्म, लूटियत अवस्था, अंडोत्सर्ग प्रवस्था, पुटकीय प्रवस्था। तो ये हम लग रहा है कि आप लोग अभी ये वाला सवाल तो नहीं बता पाओगे, इसका जवाब हम बता देते हैं पुटकीय प्रवस्था। ठीक है, मासिक चक्र की अवस्था जो सात से आठवें दिनों पर समाप्त होती है क्या कहलाता है? तो करेक्ट आंसर होगा पुटकीय प्रवस्था कहलाता है। अगला सवाल, कौन मीसोडर्म उत्पत्ति का नहीं है? ठीक है, मीसोडर्म उत्पत्ति का नहीं है। तंत्रिका तंत्र, परिसंचरण तंत्र, पेशी तंत्र, कंकाल तंत्र। मीसोडर्म हमारा तंत्रिका तंत्र का निर्माण नहीं करता। ठीक है, फटाफट अब हम लोग mcq देखेंगे बिना रुके। अगला सवाल आपका है, पुटियम किससे प्रतिक्रिया में मोटाई में वृद्धि करती है? जो पुटियक है हमारा वो किससे प्रतिक्रिया में मोटाई में वृद्धि करती है? तो करेक्ट आंसर होगा ओस्ट्रोजेन। ठीक है, ओस्ट्रोजेन। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा संभवत द्विविभाजन करता है? इसमें से कौन सा हमारा जीव है जो अपने आप को दो भागों में बांटता है? ठीक है, जनन की प्रक्रिया पता है ना, कुछ जीव अपने आप को तोड़कर, काट कर, बांट कर एक नए जीव को निर्मित करते हैं। तो आपको बताना है इनमें से हमारा वो कौन सा जीव है जो क्या करता है, अपने आप को दो भागों में तोड़कर विभाजित करके एक नए जीव को निर्मित करता है। तो करेक्ट आंसर होगा युगलिना, जो कुछ इस प्रकार को आपका दिखाई देगा। ये अपने आप को क्या करता है, दो भागों में इस तरीके से बांट करके दो नए जीवों में बदल जाता है। ठीक है, तो ये आंसर याद रखना, ये सवाल पहले एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है, ये सारे सवाल एग्जाम में आए हुए आपको हम करा रहे हैं। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़े। अगला सवाल क्या बोल रहा है देखते हैं। मैम पीडीएफ अपलोड नहीं करवाते क्या? अरसलान माही जी ऐसा नहीं है, पीडीएफ आपका जस्ट वेल क्लासेस के ऐप पर हर दिन अपलोड हो जाता है। अभी कल हम लोगों का ऑफलाइन सेंटर का ओपनिंग था, इस वजह से सारे लोग उसमें बिजी थे। ठीक है, फिर भी चिंता नहीं करने का, आपका होता है और हो मिल जाएगा आपको, पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। अगला सवाल, यदि महाबीजाणु मातृ कोश में 10 गुणसूत्र हों तो एल्यूरोन परत में कितने गुण होंगे? ठीक है, आपको बोल रहा, बोल रहा है यदि मातृ कोश में 10 गुणसूत्र हैं, कितने गुणसूत्र? 10 गुणसूत्र हैं, तो एल्यूरोन परत में कितने गुण होंगे? तो याद रखना 15, ठीक है, 15 होंगे। ये वाला सवाल आप लोगों के सिलेबस का नहीं है तो इसको तो मत ही करो, ठीक है। अगला सवाल, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पौधे की जाति में प्रतिमुख कोशा, प्रतिमुख कोशिका पता है ना, प्रतिमुख कोशा में क्रोमोसोम हो तो उसके एल्यूरिन के स्तर के, ये एल्यूरिन वाला सवाल क्यों आ रहा है बार बार, ठीक है, इसको भी साइड कर दीजिए, ये सब सवाल आपके एग्जाम के नहीं है। हाँ ये सही है, ठीक है, ये सवाल अच्छा है। पुरुषों से क्या संबंधित है? मुंह से खाई जाने वाली गोलियां, डिंबवाहिका छेदन, शुक्रवाहिका उच्छेदन, उपर्युक्त में से कोई नहीं। ठीक है, जल्दी से बताइए इस सवाल का जवाब, इस सवाल का जवाब कौन देगा? ये सवाल बहुत अच्छा है। मैम मैं तो कल ऑफलाइन क्लास में आऊं, आऊंगा अब से। <laughs> बिल्कुल, जिन बच्चों को हमारे ऑफलाइन CLASSES में आना है स्वागत है, वो आ सकते हैं, ठीक है। भक्त मैम जी आज मेरे को एक क्वेश्चन का भी आंसर नहीं आ रहा, आ रहा है, आप आराम से बैठ कर नहीं कर रही, ठीक है, आपको पता है, आपको पक्का किसी न किसी चीज की जल्दी है, ठीक है, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। इस सवाल का जवाब तो पता होना चाहिए। मेल से क्या संबंधित है? क्या मेल गोली खाते हैं, गर्भ निरोधक गोली? अगर मेल को बच्चा नहीं चाहिए तो क्या वो दवाई खाता है? नहीं खाता है। क्या डिंब वाहिका उच्छेद, उसके अंदर फैलोपियन ट्यूब पाया जाता है जिसको हम काट के बांध देते हैं, उसके अंदर फैलोपियन ट्यूब नहीं होता। शुक्रवाहिका, उसके अंदर शुक्रवाहिका पाई जाती है, ठीक है। तो मेल से क्या संबंध है? तो करेक्ट आंसर होगा शुक्रवाहिका उच्छेदन, ठीक है। यानी आपको याद रखना है मेल से आपका वैसेक्टोमी संबंधित है, ठीक है। मेल से संबंधित क्या है? तो करेक्ट आंसर होगा वैसेक्टोमी अंदर होता है, निषेचन अंतः, अंदर निषेचन होता है, भ्रूण का निर्माण बाहर होता है। निषेचन व निर-, निषेचन व भ्रूण निर्माण दोनों ही अंदर होते हैं, निषेचन व भ्रूण निर्माण दोनों बाहर होते हैं। तो आईवीएफ के द्वारा क्या होता है, हम निषेचन की क्रिया शरीर के बाहर कराते हैं, लेकिन भ्रूण का निर्माण शरीर के अंदर करते हैं। याद रखना, परख नली शिशुओं को उत्पन्न करने में याद रखिएगा निषेचन बाह्य होता है और भ्रूण का निर्माण अंदर होता है, ठीक है। अगला सवाल आपका, अगला सवाल क्या बोल रहा, बन्याकरण, बंध्याकरण, ठीक है, बंध्याकरण आपका की एक विधि है। बंध्याकरण की एक विधि क्या है? आईयूसीडी, मध्य छेद, शुक्रवाही को छेदन, लूप। देखो आईयूसीडी, ये आपका आईयूसीडी होगा। ये आपका बंध्याकरण का मतलब क्या होता है? बच्चे को रोक देना, बच्चे की उत्पत्ति को रोक देना। आईयूसीडी के द्वारा नहीं होगा, मध्य छेद के द्वारा नहीं होता, लूप के द्वारा नहीं होता। करेक्ट आंसर होगा शुक्रवाही को छेदन। ठीक है, ये क्या है? ये आपका बंध्याकरण की विधि है, याद रखिएगा। ठीक है, यहां तक आपको क्या करना है? याद रखना है। बताइए क्लियर है सभी को? यस मैम क्लियर है। ठीक है, अगला सवाल देखा जाए। Ma'am ji Anuradha ma'am, Anuradha ma'am अपने घर है बच्चा, वो यहाँ क्या करेंगी? वो अपने घर पर हैं। ठीक है, चलिए अगला सवाल, निम्न में कौन जन्म नियंत्रण में प्रयुक्त यांत्रिकी अवरोधक है? ठीक है, अगला सवाल, इनमें से कौन सा हमारा जन्म नियंत्रण में प्रयुक्त यांत्रिकीय अवरोधक है? यांत्रिकी अवरोधक किसी यंत्र द्वारा, तो याद रखना मध्य छद। ठीक है, कॉपर टी, डेलकॉन चादर, लूप नहीं होगा, करेक्ट आंसर होगा मध्य छद। अगला सवाल, निम्न में से किसमें गमन अत्यधिक घट जाता है? ठीक है, किसमें आपका गमन जो है वो घट जाता है? वीर्य में शुक्राणुओं की स्वतः गतिशीलता का घट जाना। ठीक है, याद रखिएगा वीर्य में जो शुक्राणु है, हमारा वीर्य क्या है? मेल्स की ग्रंथि, मेल में तीन ग्रंथि पाई जाती है, तीनों ग्रंथि मिलकर के क्या करते हैं? एक लिक्विड स्रावित करते हैं। उस लिक्विड को क्या कहा जाता है? उस लिक्विड को हम लोग वीर्य कहते हैं। और इस वीर्य के अंदर हमारा शुक्राणु पाया जाता है। इस वीर्य के अंदर ही क्या है? शुक्राणु पाया जाता है जो गति करता है। क्लियर? तो याद रखना किसमें जो गमन है वो घट जाता है, तो याद रखिएगा वीर्य में शुक्राणुओं की स्वतः गतिशीलता का घट जाना। अगला सवाल, कौन से परीक्षण द्वारा बगैर पैदा हुआ बच्चे में आनुवांशिकी व कार्यकी दोष का अध्ययन कर सकते हैं? ठीक है, का अध्ययन कर सकते हैं। आपको बताना है इनमें से किस प्रक्रिया द्वारा, किस प्रोसेस के द्वारा अगर माँ के गर्भ में ही बच्चा है तो आप ये जांच कर सकते हो कि पेट में पल रहे बच्चे को कोई दोष है या नहीं, कहीं कोई रोग तो नहीं है। क्या लगता है आपको क्या होगा करेक्ट आंसर? ए एमनियोसेंटेसिस, ठीक है, ये आपका एमनियोसेंटेसिस है। B erythroblastosis, C angiogram, D clotting परीक्षण। ठीक है, इनमें से कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा आप गर्भ में पल रहे बच्चे का क्या कर सकते हो, कोई भी आनुवांशिकी दोष बता सकते हो? तो करेक्ट आंसर होगा एमनियोसेंटेसिस। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है? एमनियोसेंटेसिस। एमनियोसेंटेसिस के द्वारा हम बच्चे की जांच कर सकते हैं, भ्रूण की जांच कर सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होता है तब यह कहलाता है। ठीक है, जब किसी एक जनक के द्वारा, ठीक है, जब किसी एक जनक के द्वारा अगर क्या हो रहा है, संतान की उत्पत्ति हो रही है, तो इसको क्या कहते हैं? लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, ए और बी दोनों, या डी आंतरिक निषेचन। तो करेक्ट आंसर याद रखिएगा अलैंगिक जनन। ठीक है, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होता है तो हम इसको अलैंगिक जनन कहते हैं। क्या कहते हैं? याद रखिएगा अलैंगिक जनन कहते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक I think सभी को क्लियर है। अगला सवाल, अगले सवाल पर बढ़ने से पहले कितने बच्चे ऐसे हैं जो बिना लाइक किए कंजूस की तरह हाथ ऐसे करके बैठे हुए हैं? ठीक है, सबसे पहले हाथों को ऐसे खोल दीजिए, वहां पर ऐसे थंब का एक साइन बना है, उसको प्रेस कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि लाइक कम रहेगा ना तो फिर कैसे पढ़ाई होगा। तो बहुत बच्चे बिना लाइक किए बैठे हैं, तो वो लोग लाइक कर दे सबसे पहले तो जल्दी से। जो बच्चे बिना लाइक किए बैठे हुए हैं, पहले लप से एकदम लाइक कर दो तुम लोग दबा के लाइक करिए, उसके बाद हम पहला सवाल ले, पहला नहीं आगे सवाल लेकर आए। ठीक है, अगला सवाल आपका क्या है? मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? तो करेक्ट आंसर सबको पता है, ईस्ट में। पैरामीशियम, पेनिसिलियम, इन दोनों में मुकुलन के द्वारा जनन नहीं होता। मुकुलन जनन की ऐसी विधि जिस पर क्या होता है, एक जीव के शरीर पर मुकुल बन जाता है और बाद में ये मुकुल एक नए जीव में बदल जाता है, याद रखना। ठीक है, अगला सवाल, मानव युग्मकों में गुणसूत्र की कितनी संख्या होती है? तो एक मनुष्य के अंदर, चाहे वो लड़का हो या लड़की, छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, और ये जो छियालीस गुणसूत्र है जब युग्मक में जाता है तो आधा तेईस, नर युग्मक हो या मादा युग्मक हो, दोनों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? याद रखिएगा तेईस होती है। अरे छियालीस वालों, अरे छियालीस वालों कट जाओगे तुम लोग, ठीक है, कट जाओगे बहुत बुरी तरीके से। क्या बोल रहे हैं? मानव युग्मकों में गुणसूत्र की संख्या तुम्हारे अंदर नहीं पूछ रहा, ठीक है, तुम्हारे अंदर नहीं पूछ रहा, तुम्हारे अंदर जो युग्मक बन रहा है, अंडाणु शुक्राणु बन रहा है, उसमें कितनी संख्या, तो तेईस होगा। छियालीस वाले अपने आप को ना पांच चुल्लू भर पानी लो और मुंह पे मार लो, तुम लोग जागने की जरूरत है, सोए हुए हो। मैम जी ट्वेल्थ का न्यू बैच कब से स्टार्ट होगा? राहुल कुमार जी ट्वेल्थ का न्यू बैच आपका दिसंबर में वैसे लगभग स्टार्ट हो जाएगा। अभी क्रैश कोर्स चल रहा है, आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। चलिए अगला सवाल, बढ़ते अगले सवाल पर। अगला सवाल है अंड प्रजनक है, इनमें से अंडा देने वाला कौन सा जंतु है? मुर्गी, सांप, मगरमच्छ या फिर ऑप्शन नंबर डी इन सब, ये सभी। ठीक है, कौन सा ऐसा जानवर है जो अंडा देता है? मुर्गी, सांप, मगरमच्छ या ये सभी? तो करेक्ट आंसर होगा ये सभी। ठीक है, क्या है कि मुर्गी हो गई, अंडा हो गई, सांप हो गई, तीनों क्या है? अंडे देने वाले जीव हैं। ठीक है, ये तीनों क्या है? अंडे प्रजनक है, अंडे देने वाले जीव हैं। अगला सवाल, द्विगुणित है, ठीक है, इसमें से आपको बताना है द्विगुणित कौन सा है। अंड, अंड आपका द्विगुणित नहीं होता, ये क्या होता है, अगुणित होता है। परागकण, ये भी जितने भी युग्मक है वो हमेशा अगुणित होंगे। अंडक आपका अगुणित होता है, परागकण अगुणित होता है। सी बोल रहा है ए और बी दोनों गलत है, ये दोनों हमारे अगुणित है। युग्मनज हमारा क्या होता है, द्विगुणित होता है, क्योंकि युग्मनज किससे बनता है, जब नर और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो हमारा युग्मनज बनता है, ठीक है। नर युग्मक अगुणित है, मादा युग्मक अगुणित है, तो एन एन कितना होगा, टू एन होगा, यानी द्विगुणित कौन है, युग्मनज है। युग्मनज को और क्या बोलते हैं, जाइगोट बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये याद रखिएगा। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल बोल रहा, शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है, ठीक है। अगला सवाल, शुक्राणु जनन, शुक्राणुओं के निर्माण की जो प्रक्रिया है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है, हमने पहले ही बताया। एस्ट्रोजन क्या करता है, महिलाओं में, आ, महिलाओं में क्या करता है, ये गौण लैंगिक लक्षणों का विकास करता है। और एंड्रोजन क्या करता है, पुरुषों में शुक्राणुओं के निर्माण को प्रेरित करता है, ठीक है। एंड्रोजन, तुम लोग सोचते हो ना कि कैसे हमारे शरीर को पता चलता है कि अब हम जवान हो चुके, ठीक है। जैसे लड़का देखते हो तेरह साल का होता है, उछलने लगता है, कूदने लगता है, उसके अंदर अलग ही एनर्जी रहती है। किसकी वजह से, इस एंड्रोजन हार्मोन की वजह से, क्योंकि तेरह साल के बाद उसके शरीर में एंड्रोजन हार्मोन का निर्माण शुरू हो जाता है और इसी के वजह से शुक्राणु का निर्माण प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल बोल रहा, हार्मोन जो मासिक चक्र से संबंधित न हो, इनमें से वो कौन सा हार्मोन है जिसका मासिक धर्म में कोई जरूरत नहीं है। तो L H, F S H, estradiol इनका काम है। टी एस एच ये हार्मोन हम लोगों ने आज तक कभी नहीं सुना, इसका कोई काम नहीं है मासिक चक्र में, ठीक है, ये कोई काम नहीं करता है। अगला सवाल, मनुष्य में गर्भाधीन, गर्भाधान की अवधि दिनों में है, ठीक है। अगला सवाल आपका, मनुष्य में जो गर्भाधान, गर्भ धारण करने का जो कहा जाता है ना अवधि, वो कितने दिन तक, नौ महीने तो पता है आपको, नाइन मंथ, ठीक है, दिन में पूछा है, बताओ, ठीक है, दो सौ, दो सौ पचास, दो सौ साठ या फिर दो सौ सत्तर, ये दो सौ सत्तर होना चाहिए था, ठीक है, दो सौ सत्तर। अब बताओ क्या होगा करेक्ट आंसर, ठीक है, दो सौ सत्तर कौन सा करेक्ट आंसर है, ठीक है, करेक्ट आंसर जल्दी बताइए क्या होगा। मनुष्य में गर्भाधान की अवधि कितने दिनों में होती है, कौन दे रहा है जवाब, ठीक है, फटाक से आंसर दीजिए। मनुष्य में गर्भाधान की अवधि कितने दिनों में होती है, क्या आंसर दे रहे हो? गर्भधारण की अवधि लगभग 9 महीने या लगभग 270 से 280 दिन का होता है, याद रखिएगा, ठीक है। गर्भधारण की अवधि कितनी होती है? या तो मंथ में आपको दे देता है 9 मंथ, या तो आप लोगों को कंफ्यूज आने के लिए कि आप लोग कंफ्यूज हो जाओ इसीलिए दिन में दे दिया, तो याद रखना 270 से 280। क्लियर है? ठीक है, ठीक है, सभी को क्लियर है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला सवाल आपके लिए है, नर में क्या नहीं होता? इनमें से नर में क्या नहीं पाया जाता? तो याद रखना नर में 3 ग्रंथियां होती हैं, बल्बोयूरेथ्रल, प्रोस्टेट, काउपर। लेकिन जो बार्थोलिन की ग्रंथि है ये केवल महिलाओं में पाई जाती है, ठीक है। महिलाओं में जो योनि है उसके चारों तरफ एक ग्रंथि पाई जाती है जिसको हम बार्थोलिन ग्रंथि कहते हैं, ठीक है, जिसे क्या कहा जाता है? बार्थोलिन ग्रंथि कहा जाता है, ठीक है, ठीक है। अगला सवाल बोला जाए, अगला सवाल क्या बोल रहा है? ठीक है, अगला सवाल है, ह्यूमन फीमेल के भ्रूण में किस प्रकार का क्लीवेज होता है? ठीक है, तो जो हमारा क्लीवेज का मतलब विदलन, देखो आप हमेशा ये क्वेश्चन कल भी हम कराए थे, कुछ बच्चों को कंफ्यूजन था, याद रखना। देखो नर और मादा युग्मक मिल गए, क्या बना दिए? युग्मनज बना दिए। युग्मनज अभी क्या है? युग्मनज आपका कोशिकाओं में बटा नहीं है। ये क्या होता है? विदलन की क्रिया द्वारा दो कोशिकाओं में बटता है। और याद रखना ये दोनों कोशिकाएं क्या होती हैं? होलोब्लास्टिक, यानी आकार में आनुवांशिक रूप से समान होंगी, ठीक है। ये याद रखिएगा कि विदलन की क्रिया में युग्मनज से जो कोशिकाएं बनती हैं, ठीक है, एक युग्मनज से दो कोशिकाएं बनी, ये दोनों कोशिकाएं कैसी हैं? होलोब्लास्टिक, एकदम समान संरचना, आकार, आयतन, ठीक है, उन सब में क्या मिलेंगी आपको? समान मिलेंगी। 63 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। मैम जी हिंदी में पढ़ाओ ना रे बच्चा, ये हिंदी के वर्ड हैं, ठीक है, सब हिंदी में नहीं मिलेगा। ह्यूमन ये आपका इसी तरीके से एग्जाम में आया हुआ है। अगला सवाल है, फॉलिकल्स का फटना तथा ओवा का बाहर निकलना क्या कहलाता है? ठीक है, अगला सवाल, फॉलिकल आपको पता है अंडाशय के अंदर हमारी क्या है, पहले प्राथमिक, द्वितीयक, ठीक है, पहले ये अंडा है, अंडे के ऊपर एक परत बन गया, प्राथमिक पुटक कहते हैं, फिर दूसरा पट पुटक दो कपड़ा पहना दिया गया, द्वितीयक पुटक, फिर तृतीयक पुटक तीन कपड़ा पहना दिया गया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, चतुर्थक पुटक भी बनता है, टर्सरी पुटक भी बनता है, और उसके बाद हमारा जितना भी कपड़ा पहनाया गया था वो पूरा फट फुट जाता है और अंडा बाहर निकल जाता है। बस बताना है इस प्रोसेस को क्या कहते हैं। देखो छोटा बच्चा जब पैदा होता है उसको कपड़ा पहनाया जाता है, खूब सारा कपड़ा, एक कपड़ा पहनाया प्राथमिक पुटक, फिर उसको दूसरा कपड़ा उसके ऊपर पहना दिया गया द्वितीयक पुटक, फिर उसको तीसरा कपड़ा पहना दिया गया तृतीयक पुटक, फिर उसको चौथा कपड़ा पहना दिया गया चतुर्थ पुटक, ये याद रखना, चार पुटक। अब बच्चा क्या हो गया, उमसिया गया, गर्मी आ गया एकदम, वो क्या करेगा, कुल पुटक को फेंक देगा, कहेगा सारा कपड़ा निकाल देंगे, और निकल कर धीरे से क्या होगा, पतली गली से निकल लेगा। ऐसे ही हमारे अंडाशय में होता है, सेम इसी तरीके से हमारे अंडाशय में होता है। जैसे ही अंडा बना, उसके ऊपर सबसे पहले क्या किया गया, एक पुटक बनाया गया, एक कपड़ा, उसको प्राथमिक कहते हैं। फिर उसके ऊपर दूसरा पुटक पहनाया गया, दूसरा कपड़ा, इसको द्वितीयक पुटक। फिर उसके ऊपर तीसरा कपड़ा पहनाया गया, इसको तृतीयक पुटक कहते हैं। और उसके बाद उसको क्या किया गया, चौथा कपड़ा पहनाया गया, जिसको चतुर्थ पुटक कहते हैं। और एक टाइम पर क्या होगा, ये जो अंडा अंदर दबा हुआ था, ये इन सबको तोड़ते हुए बाहर निकल जाएगा। बस इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, तो याद रखना ओव्यूलेशन या फिर अंडोत्सर्जन कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, अंडोत्सर्जन, अंडे का बाहर निकलना, पुटकों को छोड़ करके बाहर निकलने का प्रक्रिया अंडोत्सर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है, याद रखिएगा, अंडोत्सर्जन कहलाता है। यस मैम, ठीक है। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल है किससे विकसित शुक्राणु को पोषण मिलता है? आपको बताना है इनमें से कौन सी कोशिका हमारे शुक्राणुओं को पोषण, न्यूट्रिशन देने का कार्य करती है। इंटरस्टिशियल सेल यानी अंतरास्थलीय कोशिका, स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोसाइट या फिर सटोली कोशिका। क्या लगता पब्लिक, क्या होगा करेक्ट आंसर? पैंसठ, क्वेश्चन नंबर 65 का करेक्ट आंसर क्या होगा? Mukund Kumar ji, a very good morning, correct answer दीजिए सवाल का। ठीक है, फटाक से आंसर दो आप लोग, क्या लग रहा है आप लोगों को, क्या होगा? Good morning ma'am, a very good morning, good morning, good morning. ठीक है, फटाक से फटाफट जवाब दीजिए, फटाफट जवाब चाहिए हमें। ठीक है, तो आप सभी को पता है हमारे मेल के अंदर नर युग्मक शुक्राणु का निर्माण होता है और उन शुक्राणुओं को पोषण देने का काम सटोली कोशिका करती है। ठीक है, कौन करता है, याद रखिएगा, सटोली कोशिका करती है। ठीक है, अगला सवाल आपका, वृषण थैली किससे संबंधित है? जो आपको पता है, हमने क्या बोला था, लड़कों में दोनों जांघों के बीच में जो लटकी हुई संरचना है इसको वृषण कोश कहते हैं। और इस वृषण कोश के अंदर हमारा एक जोड़ी, संख्या में कितना, एक जोड़ी दो गोलाकार अंडाकार संरचना पाई जाती है, जिसको क्या कहा जाता है, वृषण कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा वृषण थैली किससे संबंधित है, तो correct answer option number C, वृषण से संबंधित है।
चलिए, ये क्लियर है सभी को? एक बार जल्दी से पहले चैट में बताओ क्या सभी को क्लियर है? आगे बढ़े। यस मैम मैम आज कौन कौन इंडिया वर्सेस थ्री मैच देखेगा? अरे इंटरमेंट इंटरटेनमेंट ट्यूब पूछना चाहिए कि आज कौन कौन निधि मैम का सौ क्वेश्चन पूरा कंप्लीट करके जाएगा। तो तू पूछ रहे हो कि कौन कौन श्रीलंका इंडिया का मैच देखेगा? मैच देखने से तुमको नंबर मिलेगा, ना पैसा मिलेगा, ना नंबर मिलेगा। ठीक है, लेकिन अगर ये सवाल पूरा देखोगे तो तुमको सौ नंबर मिलेगा। अरे भगवान, कहाँ से तुम लोग आए हो? समझी में नहीं आता। पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं। जैसे अब देखो दो वर्ड बोले, तीन बच्चे गायब। अब धीरे धीरे देखना, आठ नौ बच्चे, दस बीस बच्चे ऐसे गायब हो जाएँगे। गायब हो जाओ, जाओ जाओ जल्दी जाओ, तुम लोगों को मैच देखना होगा। ठीक है, अगला सवाल, कौन सहायक जनन ग्रंथि है? ठीक है, तो याद रखना शुक्राशय ग्रंथि, प्रोस्टेट ग्रंथि, काउपर। इतनी बार पढ़ा देंगे कई चीज ना कि दिमाग में रटरटा जाएगा। रतिया में जब सोओगे ना तो पूरा टाइम हमरे अवजिया आप लोगों को गूंजेगा। ठीक है, याद रखिएगा कौन सहायक जनन ग्रंथि है, तो आपका शुक्राशय, प्रोस्टेट, काउपर, ये तीनों ग्रंथि क्या कहलाता है? सहायक ग्रंथि। यानी करेक्ट आंसर क्या होगा? ये सभी। क्लियर? क्लियर है। आगे बढ़े। बनारसी बाबू व्लॉगर मैम पहले ही आंसर, अरे कम से कम आप लोग जवाब तो दो, तुम लोगों के लिए ही तो आंसर पहले लेकर आए हैं, ताकि जो बच्चे गूँगी साध करके बैठे रहते हैं सब बोलो, कुछ ना कुछ तो बोलो, सवाल का जवाब दो। तुम लोगों के लिए आंसर लिख कर ला रहे, कम से कम देख कर ही जवाब दो। ठीक है, देख कर ही जवाब दो। अगला सवाल है, कार्पस स्पॉन्जिएशम पेशी किसमें पाई जाती है? ठीक है, अगला सवाल आप लोगों को पता है जो मेल का, मेल में आपको वृषण के ऊपर इस तरीके से एक लटकी हुई संरचना दिखाई देती है। ये हमारा वृषण कोश उसके पीछे है, आगे की तरफ आपको ये लटकी हुई संरचना दिखाई दे रही है। ये आपका जिस पेशी, किस मसल से बनी होती है? कार्पस स्पॉन्जियोसम। याद रखना हमारा जो शिश्न है, मेल के शरीर का जो शिश्न होता है वो कार्पस स्पॉन्जिएशम नामक पेशी से बना होता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? शिश्न। शिश्न को अंग्रेजी में पेनिस कहते हैं। क्या कहा जाता है? पेनिस कहा जाता है। ये आप लोगों को क्लियर होगा। अगला सवाल आपका, भ्रूणा अवस्था में सभी ऊतक का निर्माण किससे होता है? भ्रूण की अवस्था में जो ऊतक बनते हैं उनका निर्माण किससे होता है? तो याद रखना स्टेम सेल से। किससे होता है? तो करेक्ट आंसर याद रखना स्टेम सेल से। क्लियर?
क्लियर है। मैम मैथ का क्लास कब होता है? मुकुंद जी मैथ का क्लास आपका डेढ़ बजे होता है, दोपहरिया में डेढ़ बजे, ठीक है। आपका अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सेवेंटी, ठीक है, वृक्क तथा जनन अंग का निर्माण किससे होता है? ठीक है, बच्चे के अंदर जो मेल और फीमेल पार्ट है वो किसके द्वारा बनता है? अब एक बच्चा देखो, जैसे हमने बताया कि नर और मादा युग्मक मिलकर क्या हो गए, भ्रूण बन गए। अब इस भ्रूण के अंदर सब कुछ बनेगा, कान, हाथ, दिल बनेगा, वृक्क बनेगा, ये सब कुछ बनेगा। तो याद रखना इस बच्चे के अंदर जो वृक्क होता है, वृक्क मतलब किडनी, दूठे किडनी और नीचे क्या है आपका जनन ग्रंथि, वो किसके द्वारा बनता है? तो करेक्ट आंसर होगा मीसोडर्म के द्वारा। ठीक है, वृक्क तथा जनन अंग का निर्माण मीसोडर्म के द्वारा, किसके द्वारा? मीसोडर्म के द्वारा होता है। मैम यूपी बोर्ड का स्टडी कर रही हूँ, नीरज चोपड़ा जी बिल्कुल, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Jharkhand board, सभी बोर्ड्स की तैयारी जस्ट वेल क्लासेस पर होती है और ये सवाल मेरा सभी बोर्ड्स के लिए है। यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड की क्लासेस यहाँ पर रेगुलर आपको मिलेंगी, तो आप लोग ज्वाइन कर लो, ठीक है, जुड़ जाइए, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, जल्दी बताओ क्लियर है तो। अगला सवाल आप लोगों के लिए, अगला सवाल है टूनिका एल्बुजीनिया किसका आवरण है? चलो इस सवाल का जवाब कौन दे रहा? ठीक है, अगला सवाल आपके लिए है टूनिका एल्बुजीनिया किसका आवरण है? क्या बताओ, जल्दी बताइए। मुकुंद कुमार कुशवाहा मैम आपका नेम क्या है? लग रहा है पहली बार आ रहे हो आप, ठीक है। आ, तो मुकुंद जी मेरा नाम निधि है, Nidhi Pandey. Clear? Pallavi Yadav fast कीजिए मैम, आप कितना फास्ट, इतना जल्दी जल्दी बताओ, 71 पर आ गए। एक दिन में 70 सवाल करना कम है, ठीक है, फास्ट फास्ट जवाब दीजिए। Hello ma'am, live time please. Sumit ji, अ, रोज सुबह 7 बजे, रोज सुबह 7 बजे मेरी क्लासेस लाइव आपको जस्ट वेल क्लासेस पर मिलेगी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर याद रखना वृषण, ठीक है। वृषण जो आपका है, वृषण के ऊपर जो आवरण या वृषण है, इसके ये किसके अंदर बना होता है? वृषण कोश के अंदर। ये किस चीज से बना है? तो याद रखिएगा ट्यूनिका एल्बुजीनिया, ये हमारा एक आवरण है, ठीक है। याद रखिएगा ट्यूनिका एल्बुजीनिया किसका आवरण है? तो करेक्ट आंसर होगा वृषण का।
अगला सवाल, क्लाइटोरिस किसका समजात अंग है? तो यार क्लाइटोरिस क्या है? फीमेल में, महिला का जब आप लोग मादा का जनन भाग बाहर से देखोगे, जब महिला का क्या कर रहे हो, मादा जनन तंत्र बाहर से देख रहे हो, तो ये योनि है, यहाँ पर इस तरीके से बेलनाकार एक संरचना पाई जाती है, छोटा सा, ठीक है, इस तरीके का संरचना महिला में आपको देखने को मिलेगा। इस संरचना को, जो ये संरचना दिखाई दे रहा है ना, ये आपका क्या है, क्लाइटोरिस का, इसको क्लाइटोरिस कहा जाता है, जो किसका समजात अंग है, तो याद रखिएगा शिश्न का। मेल में जो शिश्न पाया जाता है, ये बेलनाकार संरचना वाला, ठीक है, ये इसी की तरह जैसा ये सेंसिटिव होता है उसी प्रकार से फीमेल में क्लाइटोरिस पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। मेल का शिश्न महिला के क्लाइटोरिस के क्या होता है, एकदम समजात अंग होते हैं, ये दोनों का काम क्या है, सेम होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल, सॉरी काम सेम नहीं, उत्पत्ति सेम होता है, उत्पत्ति और संरचना में ये समान होते हैं। अगला सवाल, फर्टिलाइजिन प्रोटीन कहां पर पाया जाता है? ठीक है, अगला सवाल है फर्टिलाइजिन प्रोटीन कहां पर? एक्रोसोम पर, शुक्राणु सिर पर, शुक्राणु की सतह पर, अंडाणु की झिल्ली पर। तो जो फर्टिलाइजिन प्रोटीन होती है, ये शुक्राणु का संरचना है, इसके पूरी सतह पर, ठीक है, इसके पूरे शरीर पर, ये जो पूरा शरीर है यहाँ पर क्या पाया जाता है? फर्टिलाइजिन प्रोटीन पाया जाता है, जो निषेचन की क्रिया में बड़ा महत्वपूर्ण योगदान निभाता है। ठीक है, तो याद रखना फर्टिलाइजिन प्रोटीन कहां पर? शुक्राणु की सतह पर। ठीक है, क्या होगा? शुक्राणु की सतह पर। क्लियर है सबको? चलिए अगला सवाल, अगला सवाल है एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्रावण किससे होता है? आपको पता है फीमेल के शरीर में जो मनुष्य की मादा है उसमें आपको एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन देखने को मिलता है। ठीक है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन देखने को मिलता है, वो किसके द्वारा स्रावित होता है? प्लेसेंटा, जिसको हम हिंदी में अपरा कहते हैं, अंडाणु, वृषण या वृक्क। क्या लगता है? जल्दी जवाब दीजिए। ठीक है, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। मैम आप बहुत मेहनत करते हैं हम सबके लिए, thanks ma'am. अरे हम बिल्कुल मेहनत नहीं कर रहे बच्चा, ठीक है, अभी हमको और मेहनत करना है, अभी हमें और मेहनत करना है ताकि आप लोगों को 90 प्लस दिला सके। बस तुम लोग साथ नहीं दे रहे हो, एक बार अपना साथ हमको दे दोगे ना तो इसका डबल मेहनत आपको देखने को मिलेगा। ठीक है निधि मैम आप लोगों के लिए डबल ट्रिपल मेहनत करने को तैयार है। ठीक है, और बिल्कुल कोई चार्ज नहीं लेंगे, फ्री में हम आप लोगों को पढ़ा देंगे, लेकिन आप लोग तैयार तो हो जाओ मेहनत करने के लिए। देखो सिर्फ 99 रुपीज़ में, आप खुद सोचो, केवल 99 रुपीज़ में आपको क्रैश कोर्स दे रहे हैं, जहां पर 99 रुपीज, सौ सौ रुपए पर सब्जेक्ट का टीचर्स चार्ज कर रहे हैं, वहां पर 99 रुपीज में आपको फिजिक्स, Chemistry, biology, math, Hindi, English, ये सारा सब्जेक्ट आपको कितने में, केवल सौ रुपए में, यानी हर टीचर को बीस-बीस रुपए भी नहीं पड़ रहा, ठीक है, बीस रुपए से भी कम हम लोगों को मिल रहा है। तो आप लोगों के लिए इतना कम में पढ़ाया जा रहा, बदले में क्या हम लोग मांग रहे हैं? एक आपका प्यार मांग रहे हैं, एक आपका सपोर्ट मांग रहे हैं, और दूसरा कि आप लोग ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। तीसरा लास्ट आपसे क्या है कि आप लोग क्या हो जाओ, हमारे क्रैश कोर्स से ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। तो सभी बच्चे जो वीडियो देख रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप हमारे कोर्स को ज्वाइन नहीं किए हो तो जल्दी से कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। केवल 99 रुपीज़ में ज्वाइनिंग हो रहा है, इससे सस्ता आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। एक चीज़ याद रखना कि इससे सस्ता आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। 99 रुपीज़ में कुछ नहीं है। और ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, 8318421583 पर कॉल करना है। सभी बच्चे जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो कॉल करें 8318421583 पर। और याद रखना, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्रावण प्लेसेंटा के द्वारा, अपरा के द्वारा होता है। किसके द्वारा? प्लेसेंटा के द्वारा, अपरा के द्वारा होता है। क्लियर है? चलिए अगला सवाल, अगला सवाल देखते हैं क्या बोल रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, स्तनपायी जीवों में नर हार्मोन की उत्पत्ति कहाँ होती है? ठीक है, अगला सवाल आपका, जितने भी हमारे स्तनपायी जीव हैं उनमें नर हार्मोन की उत्पत्ति कहाँ होती है? लीवर में, अंडकोश में, किडनी में, फेफड़ों में। नर हार्मोन नहीं करना चाहिए था, मादा हार्मोन, ठीक है, यहाँ मादा हार्मोन कर लो, मादा हार्मोन अंडकोश करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे वृषण, अगर नर हार्मोन की बात की जाएगी तो यहाँ पे वृषण कोश करना, ठीक है। चलो अगर यहाँ पर ये दिया है नर हार्मोन तो इसको वृषण कोश कर लीजिए, ठीक है। पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा, पीडीएफ की चिंता बिल्कुल मत करना। जस्ट वेल क्लासेस के ऐप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। जो भी बच्चे हमारा फुल बैच खरीदे हैं उनको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आप सभी बच्चों के लिए, प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान अंडोत्सर्जन होता है। देखो हर मासिक चक्र में एक बार में कितना, एक ही अंडाणु का निर्माण होता है। बहुत बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है, कभी-कभी कुछ रीजंस में कुछ महिलाओं में एक साथ दो-दो अंडाणु बन जाते हैं, जिसकी वजह से हमको जुड़वा बच्चे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तुम लोगों के मन में सवाल रहता है ना कि जुड़वा बच्चे कैसे हो जाते हैं, तो याद रखिएगा, वैसे तो इस पर प्रॉपर वीडियो हम दिए हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को बताने के लिए एक बार फिर से बता दें कि जो हमारा मासिक धर्म महिलाओं में जो पीरियड आता है उससे एक महीने में केवल एक अंडे की उत्पत्ति होती है। कभी-कभी हमको एक साथ दो-दो अंडाणु की उत्पत्ति देखने को मिलता है, जिससे जुड़वा बच्चे का निर्माण होता है। जिससे क्या होता है? जुड़वा बच्चे का निर्माण होता है। तो याद रखिएगा, प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान अंडोत्सर्जन होता है एक अंडाणु का। कितने का? एक अंडाणु। अगला सवाल, निम्नलिखित में अल्पकालिक अंतःस्रावी ग्रंथि का क्या कार्य है? ठीक है, अगला सवाल आपका है, इनमें से कौन सा अल्पकाल के लिए, कम समय के लिए अंतःस्रावी ग्रंथि का कार्य करता है? तो करेक्ट आंसर होगा कार्पस ल्यूटियम। ये महिलाओं में मादा जनन तंत्र में आपको देखने को मिलेगा अंडाशय के अंदर, और ये कुछ समय के लिए, अल्पकालिक समय के लिए अंतःस्रावी ग्रंथि का कार्य करता है। ठीक है, अगला सवाल आपका, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से बनने वाले शुक्राणुओं की संख्या, एक प्राथमिक शुक्रजनक कोशिका टोटल कितने? चार शुक्राणुओं का निर्माण करती है। याद रखिएगा, इसको तो एकदम रट रटा जाओ, ठीक है, एकदम क्या करो, रट लो तुम लोग बैठकर कि एक प्राथमिक शुक्र कोशिका से कितने शुक्राणु? चार शुक्राणुओं का निर्माण होता है। कितने? चार। क्लियर है अरसलान जी? हम अभी पीडीएफ लगवा देते हैं, ठीक है, आज जैसे ही सर आते हैं हम पीडीएफ लगवा देते हैं, डोंट वरी, ठीक है। अब अगला सवाल देखा जाए। अगला सवाल बोल रहा, जीवों में प्रजनन की क्रिया होती है जीवों की संख्या में वृद्धि के लिए, पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता बनाए रखने के लिए, अपनी जाति के जीवों को बनाए रखने के लिए। तो करेक्ट आंसर होगा ए बी सी तीनों, ठीक है, जीवों में जो प्रजनन की क्रिया होती है वो तीनों के लिए है, ठीक है। अगला सवाल आपका, अंडवाहिनी का अंतिम भाग कहलाता है। तो अंडवाहिनी हमने पहले ही बताया कि जो अंडवाहिनी का सबसे अंतिम भाग होता है वो गर्भाशय से जुड़ा होता है, और इस भाग को क्या कहते हैं? स्थमस कहते हैं, ठीक है। अंडवाहिनी का अंतिम भाग क्या कहलाता है? तो करेक्ट आंसर याद रखिएगा, स्थमस कहलाता है। अगला सवाल, इनफंडिबुलम में अंगुलिकार प्रवर्ध कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? फिम्ब्रियाई, ठीक है। मादा जनन तंत्र में ही आपको कीप, यहाँ पर इसको कीपक या फिर अंग्रेजी में इनफंडिबुलम कहते हैं, और यहाँ पर आपको उंगली नुमा संरचना दिखाई देता है जो अंडाशय को पकड़ के रखता है, जो अंडाशय को क्या करता है? पकड़े रहता है। तो याद रखना, ये जो उंगली नुमा संरचना इसको क्या कहते हैं? फिम्ब्रियाई कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? फिम्ब्रियाई। बताओ क्लियर है? 81 का ए आंसर बिल्कुल क्लियर है। एंजल साक्षी जी, हमने अपनी तरफ से तो पूरा क्वेश्चन कराया है, मैच न करना करना ये तो एग्जामिनर पर है, हम अपना मेहनत कर रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि हम अच्छा नहीं पढ़ा रहे तो फिर कोई बात नहीं, ठीक है। आपका भी हमने मैसेज देखा कि मैच नहीं किया, तो इसके लिए हम माफ़ी मांग रहे हैं कि मेरा क्वेश्चन मैच नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो हमको बोले कि मेरा क्वेश्चन मैच किया, फिर भी अगर आप बोल रही हो मैच नहीं किया तो हम अगली बार से ध्यान रखेंगे, ठीक है।
चलिए अगला सवाल, योनि द्वार प्रायः एक पतली झिल्ली से ढका होता है, जिसे क्या कहते हैं? आपको पता है महिलाओं में जो योनि, महिलाओं में क्या ऊपर की तरफ एक छिद्र पाया जाता है और नीचे की तरफ एक छिद्र, नीचे वाले छिद्र को हम योनि कहते हैं, ठीक है। बाहर से देखने पे इस प्रकार से, और अगर अंदर से हम देखेंगे तो ये रहा गर्भाशय, गर्भाशय की दीवार, गर्भाशय क्या है, योनि के द्वारा बाहर की तरफ खुलती है, ठीक है। इस योनि पर एक पतला सा आवरण पाया जाता है जिसको क्या कहते हैं, हाइमन कहते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, हाइमन। ये आपका बहुत पतला होता है, जब लड़की ज्यादा उछलती कूदती स्पोर्ट्स में होती है तो परत टूट जाता है, लेकिन पहले के जमाने में माना जाता था कि हाइमन तभी टूटता है जब महिला पहली बार, प्रथम बार सेक्स करती है तब। लेकिन अब ये गलत है, लड़कियां क्या हर फील्ड में आगे हैं, लड़कियां लड़कों से ज्यादा मेहनत कर रही हैं, तो ये बहुत पतला होता है, जरा सा भी जोर या फिर खिंचाव इसको महसूस होता है तो ये टूट करके निकल जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा योनि द्वार पर एक पतली झिल्ली पाई जाती है, उसको क्या कहते हैं, हाइमन। हिंदी में इसको योनि छद कहा जाता है। हिंदी में क्या कहा जाता है, योनि छद, ठीक है। ये चीज याद रखना आप। बताओ क्लियर है? जल्दी जल्दी बताओ क्लियर है? हम्म, यस मैम, यस मैम। चलिए आई थिंक यहां तक आप सभी को क्लियर है, ठीक है। आई थिंक यहां तक सभी को क्लियर है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर, ठीक है। मैम ये टूटा है तो क्या होता है? कुछ नहीं, बस ये टूटता है तो ब्लड की तरह, ब्लड, अब परत ये ब्लड का ही बना होता है ना, टूटता है तो ब्लड आपका बाहर आ जाता है थोड़ा सा, ठीक है। ये छोटे से दीवार पर, इस पर चारों तरफ क्या होता है, एक छोटा सा परत पाया जाता है, ठीक है। ये टूटेगा तो ब्लड थोड़ा सा बाहर आएगा। चलिए अगला सवाल है, मासिक धर्म के आरंभ से स्रावित होने वाला हार्मोन का क्रम है, ठीक है। मासिक धर्म में सबसे पहले कौन सा, तो याद रखना एफएसएच, ठीक है। सबसे पहले फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन हमारे पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है, उससे एस्ट्रोजन स्रावित होता है, देन आपका प्रोजेस्टेरोन। तो याद रखना मासिक मासिक धर्म के आरंभ से कौन से हार्मोन, एफएसएच, फिर आपका एस्ट्रोजन क्रम है, ठीक है। एफएसएच स्रावित होगा तो अंडे का निर्माण करेगा, ठीक है। एफएसएच क्या करता है, एस्ट्रोजन बनाता है, एस्ट्रोजन अंडे के निर्माण को प्रेरित करता है, और प्रोजेस्टेरोन क्या करता है, जो हमारी एंडोमेट्रियम की परत है उसके निर्माण को प्रेरित करता है, ठीक है। एस्ट्रोजन क्या कर रहा है, अंडे के निर्माण को प्रेरित करता है, प्रोजेस्टेरोन क्या करता है, एंडोमेट्रियम परत के जो परत बनता है गर्भाशय के ऊपर उसको प्रेरित करता है, ठीक है, क्लियर है। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन, भ्रूण की 16 कोशिकीय अवस्था क्या कहलाती है? तो बच्चे बच्चे को पता है भ्रूण की जो 16 कोशिकीय अवस्था, ठीक है, नर और मादा युग्मक मिलकर क्या किए, युग्मनज बनाए। ये युग्मनज पहले दो कोशिका में डिवाइड हुआ, उसके बाद चार कोशिका में, चार से आपका आठ कोशिका में और आठ से सोलह कोशिका में। तो जो ये सोलह कोशिकाओं की अवस्था है हम इसको क्या कहते हैं, मोरुला कहते हैं। क्या कहते हैं? मोरुला कहते हैं। अगला सवाल, मानव प्लेसेंटा होता है, तो याद रखना जो मानव प्लेसेंटा होता है वो हीमोकोरियल होता है। कैसा होता है? हीमोकोरियल होता है। ये चीज याद रखना, ये पहले भी आपके एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है, ये पहले भी आपके एग्जाम में आया हुआ है। मानव प्लेसेंटा हीमोकोरियल होता है। अगला सवाल, प्लेसेंटा के द्वारा हम क्या करते हैं? प्लेसेंटा के द्वारा भ्रूण माँ के रक्त से पोषण प्राप्त करता है। माँ क्या करती है? माँ अपने शरीर में अपने जो रक्त होता है वो बच्चे तक पहुंचाती है। किसके द्वारा? प्लेसेंटा, अपरा के द्वारा। और बच्चा माँ के द्वारा जो ब्लड आता है उसमें से पोषक पदार्थ को निकाल लेता है। जैसे ऑक्सीजन, हम सांस लिए तो ऑक्सीजन क्या हुआ? ऑक्सीजन हमारे ब्लड में मिल गया। अब वो ब्लड क्या होगा? हमारे बच्चे तक जाएगा, ताकि बच्चा क्या कर सके? ऑक्सीजन ले सके। बच्चा भले ही गर्भ के अंदर, पेट के अंदर है, लेकिन वो भी सांस ले रहा, उसको भी सांस के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। और वो ऑक्सीजन कैसे मिलेगा? ब्लड के माध्यम से मिलेगा, ठीक है। तो याद रखना प्लेसेंटा के द्वारा जो भ्रूण है वो माँ के रक्त से पोषण प्राप्त करता है, ठीक है। अगला सवाल आपका क्या है? अगला सवाल है, गैमेट निर्माण को क्या कहते हैं? युग्मक निर्माण की प्रक्रिया युग्मक जनन कहलाती है, और वैसे ही गैमेट निर्माण की प्रक्रिया गैमेटोजेनेसिस कहलाती है, ठीक है। क्या कहलाएगा? गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में युग्मक जनन कहते हैं। युग्मक निर्माण की प्रक्रिया क्या कहलाता है? युग्मक जनन कहलाता है, ठीक है। अगला सवाल आपका, नेत्र लेंस, नेत्र की आंखों, आंखों में जो लेंस बनता है वो किस चीज से? बच्चे का लेंस किस चीज से बना होता है? एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म। तो याद रखना एक्टोडर्म से, ठीक है। बच्चे की आंखों का जो लेंस है वो एक्टोडर्म से बना होता है, ठीक है। अगला सवाल आपका, एक वयस्क मनुष्य के वृषण में शुक्राणु का निर्माण करने वाली शुक्रजनीय अवस्थाओं का सही क्रम है। तो आपको जब हमने शुक्राणु जनन पढ़ाया तो बताया सबसे पहले स्पर्मेटोगोनिया बनता है, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटोसाइट बनता है, स्पर्मेटोसाइट से स्पर्मेटिड बनता है और स्पर्मेटिड से आपका शुक्राणु बनता है। ये आपका क्रम है। शुक्राणु जनन की प्रक्रिया में सबसे पहले स्पर्मेटोगोनिया बना, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटोसाइट बना, स्पर्मेटोसाइट से स्पर्मेटिड बने और स्पर्मेटिड से आपका शुक्राणु बनता है। इस क्रम को आपको क्या करना है दिन भर में, देखो जैसे दवा खाते हो ना एक दिन में तीन बार, सुबह दोपहर या रात, वैसे ही छह छह घंटा पे रिवाइज करना है आपको, ठीक है। उठकर पन्ना पलट के पढ़ लेना स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया से आपका स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटोसाइट से स्पर्मेटोट और स्पर्मेटिड से आपका बनता है शुक्राणु। एक दिन में पांच बार इसको क्या करना है, दोहराना है, ठीक है। मैम जी हमें आपका क्वेश्चन बैंक सीरीज नहीं मिल रहा। वंदना व्लॉग जी आप प्ले इसी वीडियो के, ठीक है, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाना, सबसे ऊपर में आपको हमारा क्वेश्चन बैंक सीरीज मिल जाएगा। आप यहाँ से भी देख सकती हो। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, आप अगर नोट्स से पढ़ना चाहती हो तो जस्ट वेल क्लासेस का ऐप आपको पता है, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके अगर आप ज्वाइन की हो तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं ज्वाइन की हो तो 8318421583 पे कॉल करके आप हमारे जस्ट वेल क्लासेस को ज्वाइन कर लेना और ज्वाइन करके आप वहां से पीडीएफ ले सकते हो, ठीक है। नहीं मिलेगा तो कॉल करके आप पूछ लीजिएगा, अगर आप ज्वाइन हुए होगे तो आपको सर बता देंगे कि आपको पीडीएफ कैसे मिलेगा, ठीक है। ठीक है मैम, ये क्लास कब तक चलेगी? बस खत्म, बस खत्म है बच्चा, ठीक है। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन ही चल रहा है। इम्प्लांटेशन के बाद पार्चुरेशन होता है, इसका तात्पर्य जन्म की क्रिया। पार्चुरेशन का मतलब क्या होता है? जैसे ही बच्चा, ठीक है, बच्चा क्या हुआ, गर्भ में आ गया, तो अब वो जिंदगी भर गर्भ में थोड़े नहीं रहेगा, गर्भ से निकलेगा अभी ना, तो गर्भाशय से निकलना क्या कहलाता है? पार्चुरेशन कहलाता है। तो याद रखना पार्चुरेशन क्या है? जन्म की क्रिया। अब बच्चा क्या होने वाला है? बाहर निकलने वाला है, ठीक है। अगला सवाल, फॉलिकल्स का फटना तथा ओवा का बाहर निकलना क्या कहलाता है? बच्चों को पता चल गया, अंडोभेदन या फिर अंडोत्सर्जन, ठीक है। फॉलिकल का फट करके ओवा का बाहर निकल जाना अंडोत्सर्जन या फिर अंडोभेदन कहलाता है, अंग्रेजी में ओव्यूलेशन कहलाता है, ठीक है। आज हिंदी अंग्रेजी दोनों लेकर चल रहे हैं आप लोगों के लिए। अगला सवाल, विकसित शुक्राणु को पोषण किससे मिलता है? सभी को पता चल गया, सर्टोली कोशिका से। अगला सवाल आपका है, क्रिप्टोर्किडिज्म किस अवस्था में वृषण, ठीक है, आपको बता रहे हैं क्रिप्टोर्किडिज्म क्या है, तो वो अवस्था है जब क्या होगा, वृषण आपका स्क्रोटम में जाने में असमर्थ होता है, ठीक है। जब बच्चा, जब बच्चा क्या अभी माँ के गर्भ में है या फिर अभी अभी उत्पन्न हुआ है, तो बच्चा, बच्चे के जो वृषण होते हैं ना वो उसके पेट में ही होते हैं, ठीक है। छह महीने के बाद बच्चे का जो वो वृषण है वो वृषण कोश में आता है, तो इस अवस्था को हम क्या कहते हैं, क्रिप्टोर्किडिज्म की अवस्था कहते हैं, ठीक है। इस अवस्था में जो वृषण है वो स्क्रोटम में नहीं आ पाता, ठीक है। ये क्या है, एक प्रकार की अवस्था है या फिर रोग बोल सकते हैं, जिसमें हमारा क्या है, वृषण, मेल का वृषण वृषण कोश में आने में असमर्थ होता है।
अगला सवाल, मनुष्य में किस कॉर्ड द्वारा वृषण स्क्रोटल सैक से जुड़ा होता है? तो याद रखना करेक्ट आंसर होगा ग्यूबरनेक्यूलम, ठीक है। इसी के द्वारा आप लोग देखे हो ना, वृषण कोश क्या है, ऐसे जुड़ा होता है वृषण से, ठीक है। वृषण कोश कैसे इस तरीके से जुड़ा होता है ना, तो ये किसके द्वारा जुड़ता है? तो इसके द्वारा, ठीक है, ग्यूबरनेक्यूलम के द्वारा। अगला सवाल, भ्रूण विज्ञान के जनक किसको मानते हैं? अरनक माना जाता है। अगला, मनुष्य में शुक्र नलिका वासा डिफरेंस किससे निकलता है? तो याद रखना कोटा एपिडिडाइमिस द्वारा, ठीक है। जो मनुष्य में शुक्र नलिका आपको वासा डिफरेंस देखने को मिलता है वो हमारा, देखो ये हमारा क्या था, वृषण था, इसके चारों तरफ क्या पाया जाता है, एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस का जो अंतिम भाग है उसको हम कहते हैं कॉडा। ये क्या होता है, यही आपका किसमें, शुक्र नलिका में वासा डिफरेंस में निकल जाता है इस तरीके से, तो याद रखिएगा, ठीक है। शुक्र नलिका किसके द्वारा निकलता है? तो कॉडा एपिडिडाइमिस। अगला सवाल है, मनुष्य में शुक्राणु का संग्रहण एवं पोषण किसमें होता है? तो याद रखिएगा एपिडिडाइमिस। जितने भी मानव नर के अंदर शुक्राणु बनते हैं उन शुक्राणुओं को एपिडिडाइमिस, जिसको अधिवृषण कहते हैं, उसके अंदर स्टोर किया जाता है। वहां पर वो रहकर क्या करता है, शुक्राणु खुद को मैच्योर करता है, ठीक है। याद रखिएगा ये हमारा वृषण है, इसके अंदर शुक्राणु बन गया। अब ये शुक्राणु बनने के बाद कहाँ पर जाते हैं, तो बनने के बाद ये जो अधिवृषण दिख रहा है ना यहाँ तक का, इसी के अंदर रहकर आराम से अपने आप को क्या करेंगे, मैच्योर करेंगे। जैसे आप लोग बड़े मम्मी पापा आपको उत्पन्न कर दिए, लेकिन आप लोग मैच्योर कहाँ पे हो रहे हो, ये सब नई नई चीजें कहाँ सीखने को मिल रहा है, जिंदगी जीना है, लाइफ में आपको कुछ करना है, तो इसके लिए कौन तैयार कर रहा है, टीचर्स तैयार कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग आपको क्या कर रहे हैं, मैच्योर कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि आप कैसे अपने लाइफ में कुछ कर सकते हो, क्या कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, ये सब बताने का काम हम टीचर्स का है। वैसे ही शुक्राणु तो बन गए वृषण के अंदर, लेकिन इन शुक्राणुओं को बताएगा कौन कि ये जिंदा हुए क्यों हैं, ये उत्पन्न क्यों हुए क्यों, इनको करना क्या है, अगर इनको अंडाणु को निषेचित करना है तो कैसे करना है, ये सब कुछ बताया जाता है अधिवृषण के अंदर। अधिवृषण को ही हम इंग्लिश में एपिडिडाइमिस कहते हैं, ठीक है। अगला सवाल हमारा, वृषण में हार्मोन स्रावित कोशिका है, कौन सी कोशिका नर हार्मोन स्रावित करती है? तो याद रखिएगा लीडिंग सेल, ठीक है। लीडिंग सेल जिसको हम लोग अंतरास्थलीय कोशिका भी कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल भी कहा जाता है, ठीक है। इसी को हम लोग यहाँ पाई जाती है शुक्राणु नलिका। वृषण में हमारा क्या है, दो से तीन नलिकाएं पाई जाती हैं जिनको शुक्राणु नलिका कहते हैं, और हर एक नलिका के अंदर दो प्रकार की कोशिका, पहला जर्म सेल जो हमारा शुक्राणु का निर्माण करता है, दूसरा सर्टोली कोशिका, और ये हमारे जर्म सेल के द्वारा उत्पन्न होने वाले शुक्राणुओं को पोषण देता है।
अगला सवाल, मानव वीर्य, लास्ट क्वेश्चन, आज का आखिरी सवाल आप सभी बच्चों के लिए, ठीक है, आज का आखिरी सवाल आप सभी बच्चों के लिए, मानव वीर्य का पीएच है, ठीक है, अंतिम सवाल, जल्दी से जवाब दो, ठीक है। आज हमने आप सभी बच्चों को टोटल 100 क्वेश्चन सॉल्व करा दिए, हमारा चैप्टर नंबर 3 से हो चुके 100 सवाल कंप्लीट, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आपको मानव वीर्य का पीएच बताना है। आखिरी अंतिम सवाल, तुम लोग जवाब तो देख चुके हो, ठीक है, जवाब तो देख चुके हो, क्या बताएं, छोड़ो, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा 7.3 से 7.5। क्लियर? याद रखिएगा, जो मानव का वीर्य है, सेमन है, वीर्य क्या होता है, तो मानव नर में, मेल में 3 ग्रंथियां पाई जाती हैं, नर जनन ग्रंथियां। उन ग्रंथियों से कुछ न कुछ, ठीक है, कोई विशेष प्रकार का एंजाइम, प्रोटीन स्रावित होता है, वो लिक्विड आपस में मिल करके वीर्य बनाते हैं और इस वीर्य के अंदर ही हमारे शुक्राणु पाए जाते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर याद रखना क्या होगा, होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 7.3 से 7.5, ठीक है। तो ये हो चुके हैं हमारे आज के टॉप 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रिलेटेड और मानव जनन। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलेंगे अब आपसे नेक्स्ट क्लास में। आप लोग तब तक अपना ख्याल रखो, मस्त रहो, जस्ट वेल क्लासेस से जुड़े रहो। जाने से पहले फिर एक बात बोलेंगे, अगर आप अभी तक हमारे चैनल से जुड़े नहीं हो, क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किए तो देखो।